36 कड में नकसलियों की बॉखला हट साफ नजर आ रही है नकसलिय कभी जवानों को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो कभी दूरस्त शेत्रों में विकास कारें को रोखने का शड्यंदर रच रहे हैं आपको बता दे कि नाराइनपुर में आज नकसलियों ने पुल निर्माण कारे में लगे वहनों और मशीनों को आग के हवाले कर दिया है वहीं बताय जा रहा है कि करीब 40-50 की संख्या में नकसली अचानक यहां पहुंचे और पुल निर्माण में काम कर रहे मश्टूरों को बंधक बना लिया वहीं इसके बार पाने टैंकर समेट अन्यवाहनों के डीजल टैंक को फूड कर उसमें आग भी लगा दी जिसे लाखों का नुकसान हो गया वहीं वारदात के बाद नकसलीों ने मश्टूरों को यहां दोबारा काम ना करने की धमकी भी दी इसके साथ ही लॉट्टे समें एक मश्टूर की बाइक साथ लेका चली गए फलाल पुलिस का सर्च ऑपरेशन जारी है आपको बताने की दो दिनों पहले ही बीचापूर सुकमा बॉर्डर पर सुरक्षा बनों का नया कैम्प लगाने से बॉक लाए नकसलीों ने जवानों पर हमला कर दिया महीं सैकडों की संख्या में नकसलीों ने जवानों को घेल लिया और फारिंग शू कर दी इस मुटभिड में तीन जवान शहीद हो गए वहीं बागी जवान खायल बताए गए हैं